नमस्कार दोस्तों एवं हमारे प्रिय किसान साथियों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel farming simulator YouTube channel पर। दोस्तों, प्याज किसान भाइयों के लिए खुश खबर निकलकर सामने आ रही है, जो कि नए प्याज किसान भाइयों के लिए है। दोस्तों, खरीफ सीजन की प्याज की जो अभी निकलने वाली है या निकल रही है, उन किसान भाइयों के लिए एक अच्छी खबर निकल कर आ रही है। दोस्तों, प्याज में आने वाले दिनों में हम तेज़ी देख सकते हैं। दोस्तों, 100% तेज़ी की संभावना बनी हुई है कि कुछ ही दिनों में आपको प्याज में जो है अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है। दोस्तों, पूरी जानकारी इस वीडियो में प्राप्त करेंगे कि वह कौन से कारण है कि जो प्याज में तेज़ी देखने को मिल सकती है। दोस्तों, पूरा वीडियो शुरू से अंत तक अवश्य देखें ताकि आपको पूरी सही एवं सटीक जानकारी प्राप्त हो सके। दोस्तों, जो भी भाई इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं, उनसे निवेदन है कि नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ है, सब्सक्राइब की बटन दबाकर पास आई बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमेशा की तरह आपको वीडियो की जानकारियाँ प्राप्त हो सके। तो दोस्तों, शुरू कर लेते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। तो दोस्तों, प्याज में ऐसे क्या कारण बने हुए हैं कि जो आने वाले दिनों में हमें तेज़ी के संकेत देते हुए दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, पहला कारण यह है कि पुरानी प्याज अब निकल चुकी है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों काफ़ी दिनों तक जो है इस बार जो है एमपी में प्याज स्टोरेज का प्याज टिका हुआ रहा। दोस्तों, प्याज भंडारण सक्सेसफुल रहा और काफ़ी दिनों तक जो है प्याज का जो भंडारण टिका रहा। दोस्तों, किसान भाइयों ने कहीं ना कहीं आस लगाई रखी थी कि प्याज में अच्छी तेज़ी की संभावना बनेगी, लेकिन दोस्तों ऐसा दिखाई नहीं दिया और दोस्तों निराश होकर किसानों ने अपनी सारी प्याज अब बेच दी है। थोड़ी बहुत बची कुची पाँच या दो प्रतिशत ही प्याज अब जो एमपी में बची है वह भी अब जो है सात से दस दिन या पंद्रह दिन के अंदर अंदर प्याज निकल जाएगी। दोस्तों, अब ऐसे में जो है जो भी भाव मिल, मिलना है वह नए प्याज किसान भाइयों को ही मिलना है, क्योंकि दोस्तों जिन्होंने नई प्याज उगाई है वह खरीफ सीजन की है। दोस्तों, खरीफ सीजन की प्याज भी ज़्यादा दिन तक टिकती नहीं है और वो लगातार मंडियों में जा रही है। ऐसे में हाल फिलहाल की बात करें तो इंदौर में नई प्याज जो है सुपर माल बाईस से पच्चीस रुपये प्रति किलो देखने को मिल रही है। वहीं पुराने प्याज की हालत ख़राब है। दोस्तों, प्याज पुराने की बात करूं तो आठ से दस रुपये प्रति किलो ही इंदौर मंडी में देखी जा रही है। दोस्तों, अगला कारण यह है कि अरब सागर से बादल आ गए हैं, तीन दिन होगी भयंकर बारिश। जहाँ दोस्तों मौसम विभाग की माने तो कई राज्यों में जो है बारिश की संभावना बनी हुई है। दोस्तों, मौसम विभाग की अगर माने तो पश्चिमी विक्षोभ के चलते 30 नवंबर से 2 दिसंबर तक उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में भारी बारिश होगी। इसी के चलते 1 दिसंबर से 2 दिसंबर की रात तक गुजरात, कोंकण, गोवा और मध्य महाराष्ट्र में कई इलाकों में तेज बारिश की संभावना जताई जा रही है। तो दोस्तों दूसरा बड़ा कारण यह बना हुआ है कि जहां ज़्यादा प्याज होता है खरीफ सीजन का जिन राज्यों में, जैसे कि महाराष्ट्र और एमपी, ऐसे में बारिश की मौसम विभाग ने कहीं न कहीं अलर्ट घोषित किया हुआ है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं प्याज पर अवश्य ही इस पर प्रभाव पड़ेगा। मौसम विभाग ने बताया है कि मौसम वैज्ञानिक पीके शाह ने बताया कि बुधवार से मध्य प्रदेश में बारिश शुरू होगी। उज्जैन, इंदौर और ग्वालियर चंबल संभाग में कहीं-कहीं अच्छी बारिश होगी, जबकि भोपाल में गरज चमक के साथ बूंदाबांदी होने का अनुमान है। इसके साथ ही अरब सागर में बन रहे लो प्रेशर के कारण उज्जैन, ग्वालियर, चंबल संभागों में के साथ साथ इंदौर संभागों में इंदौर संभाग में ज़्यादा पानी गिरने की संभावना जताई जा रही है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं प्याज पर इसका जो है असर दिखेगा और कहीं ना कहीं तेज़ी की संभावना बन रही है। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे और किसान साथियों को साथ अवश्य शेयर करें। जय जवान जय किसान।